नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं KajolNarayan. शाम के जब बजते हैं सात तो वक्त हो जाता है प्रदेश और देश की उस हलचल को जानने का जिसने पूरे मुल्क की तस्वीर और तासीर बदल कर रख दी है। और जब बात तस्वीर की होती है तो सबसे पहले हम 7 की बात में वो सात तस्वीरें आपको दिखाएंगे जिन्होंने आपकी जिंदगी में भी असर डाला है। सबसे पहली तस्वीर आपसे जुड़ी है, जी हाँ, महंगाई की बात होगी। दूसरी तस्वीर में यूपी की राजनीति पर बात होगी, तो वहीं आयुष मंत्रालय ने बड़ा बयान दिया है। इसके साथ ही अलीगढ़ से एक अनोखा मामला सामने आया, क्या ममता की जाने वाली है गद्दी? तो आज एक दिग्गज कलाकार ने दुनिया को अलविदा कह दिया। वहीं लोगों को कोरोना का डर नहीं सता रहा है। ये सात तस्वीरें और आज की ये सात बड़ी खबरें, जिसमें अगले आधे घंटे हम बात करेंगे, एक एक तस्वीर पर पूर्ण विश्लेषण किया जाएगा। देश में लगातार बढ़ती महंगाई को लेकर कांग्रेस ने केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर हमला बोला है। कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला ने कहा है कि विपक्ष में रहते हुए जो महंगाई बीजेपी को डायन लगती थी, वही महंगाई सत्ता में आते ही अब अप्सरा लगने लगी है। इस दौरान उन्होंने पीएम मोदी पर एक के बाद एक कई हमले बोले। सुरजेवाला ने मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर भी हमला बोला है। मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर सुरजेवाला ने कहा कि मौजूदा विस्तार केंद्रीय कैबिनेट का नहीं बल्कि सत्ता की भूख का विस्तार है। इस दौरान सुरजेवाला ने कहा कि अगर कामकाज और शासन को आधार बनाया जाए तो पीएम मोदी को और उनके कई मंत्रियों को पद से हटा दिया जाना चाहिए। स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन पर हमला बोलते हुए सुरजेवाला ने कहा कि अगर कामकाज के आधार पर मंत्रिमंडल में फेरबदल हो रहा है तो सबसे पहले स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री हर्षवर्धन को हटा दिया जाना चाहिए। वहीं पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को भी हटा दिया जाना चाहिए, जिन्होंने पेट्रोल डीजल पर उत्पाद शुल्क की लूट के बोझ तले देश की जनता को दबा दिया है। समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव तिनका तिनका जोड़कर 2022 के चुनाव में सत्ता के सिंहासन पर विराजमान होना चाहते हैं। किसान आंदोलन ने मुजफ्फरनगर दंगे से मुस्लिम और जाट के बीच बढ़ी दूरी को काफी हद तक पाटने का काम किया है। वहीं सपा नेता अबू आसिम आजमी के एक बयान से पश्चिमी यूपी की सियासत को लगातार एक ठेस पहुंची है, या ये कहें कि सियासत गर्मा गई है। जाट मुस्लिम समीकरण सियासी जमीन पर उतरने से पहले ही आजमी के बयान को लेकर जाट नाराज हो गए हैं, जिसे बीजेपी ने खाद्य पानी देना शुरू कर दिया है। ऐसे में आजमी का बयान अखिलेश के लिए पनौती ना बन जाए, ऐसे तमाम सवाल सामने खड़े हो रहे हैं। अखिलेश यादव ने पश्चिमी यूपी में जाट और मुस्लिम वोटों को साधने के लिए आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी के साथ हाथ मिलाया है। पंचायत चुनाव में ये गठबंधन हिट भी साबित रहा। वहीं असदुद्दीन ओवैसी की यूपी में बढ़ती सक्रियता और कांग्रेस की मुस्लिम वोटों पर नजर को देखते हुए सपा प्रमुख ने अबू आसमी आजमी को मुसलमानों को साधे रखने का जिम्मा सौंपा है। अबू आसिम आजमी कांग्रेस से लेकर ओवैसी तक पर हमलावर हैं। इसी कड़ी में उन्होंने मुजफ्फरनगर दंगे के जख्म को भी हरा कर दिया है। आजमी ने एक इंटरव्यू में कहा, मुजफ्फरनगर के दंगों के वक्त वेस्ट यूपी के लोग हमारे साथ नहीं आए और बीजेपी के साथ गए, लेकिन बाद में जाट समाज के लोगों ने स्टेज पर एक मौलाना का पैर छूकर माफी मांगी और कहा कि हमसे गलती हो गई। आजमी का यह बयान सपा के लिए गले की फांस बन गया है, क्योंकि इसे लेकर जाट बिरादरी में भारी आक्रोश है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह से लेकर केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान तक खुद को जाट समुदाय का हितैषी बताते हुए सपा के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं। इतना ही नहीं, बलियान खाप के चौधरी और भारतीय किसान यूनियन अध्यक्ष चौधरी नरेश टिकैत ने अबू आजमी को आड़े हाथों लेते हुए चुप रहने की हिदायत तक दे डाली है। आयुष मंत्रालय ने आज उस रिसर्च के दावे का खंडन कर दिया है जिसमें पिछले कई दिनों से चर्चा हो रही थी और ये कहा गया था कि गिलोय के नाम से मशहूर टिनोस्पोरा कार्डिफोलिया के इस्तेमाल के नतीजे में मुंबई में छह मरीजों को लीवर का नुकसान हुआ। प्रेस को जानकारी देते हुए बयान में कहा गया और मंत्रालय ने साफ कर दिया है कि गिलोय को लीवर के नुकसान से जोड़ना भ्रामक होगा, क्योंकि जड़ी बूटी का इस्तेमाल आयुर्वेद में लंबे समय से किया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक रिसर्च में बताया गया था कि लीवर की बीमारी गिलोय के सेवन का परिणाम स्वरूप है। Journal of clinical and experimental hepatology में प्रकाशित रिसर्च के मुताबिक बहुत ज्यादा गिलोय का काढ़ा पीने से लीवर टॉक्सिसिटी की समस्या को बढ़ा सकता है। शोधकर्ताओं का कहना था कि उन्होंने सितंबर से दिसंबर 2020 के बीच गिलोय से जुड़े लीवर के नुकसान वाले छह मामलों का पता लगाया। डॉक्टर के पास आने वाले मरीजों ने पीलिया और सुस्ती की शिकायत भी की थी, जिसको लेकर आज आयुष मंत्रालय ने साफ कर दिया है कि गिलोय से इम्यूनिटी पर असर नहीं हो रहा है। अब ये खबर जरा चौंका देने वाली है, क्योंकि ये ऐसे राज्य से सामने आई है जहां से कई मामले चौंका देने वाले आते ही रहते हैं। देश का सबसे बड़ा सूबा उत्तर प्रदेश, और यहाँ की अगर अलीगढ़ की मैं बात करूं तो अलीगढ़ देश ही नहीं विदेशों में भी मशहूर है। अलीगढ़ की सरोज नगर कॉलोनी के बाहर झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले परिवार अपने बच्चों को लोहे की जंजीर और ताले में जकड़ कर रखने को मजबूर हैं। इस दृश्य को देखकर हर कोई हैरान रह जाता है और लोग इसे क्रूरता की नजर से भी देखते हैं। वहीं बच्चों के माँ-बाप की मजबूरी देखकर हर कोई सन्न रह जाता है।
दरअसल बच्चा चोरी होने के डर से बच्चों को इस क्रूरता के साथ रखने के लिए उनके माँ-बाप मजबूर हैं। उन्होंने कहा कि दो हफ्ते पहले रात को सोते वक्त उनकी एक दो साल की मासूम बच्ची को बच्चा चोर चोरी कर ले गए। इसका मुकदमा पुलिस थाने में दर्ज तो हो गया, लेकिन अभी तक पुलिस उसका कोई सुराग नहीं लगा पाई है। बच्चा चोर गैंग के डर से माँ-बाप मासूम बच्चों को क्रूरता भरी नींद देने को मजबूर हैं। ये मामला अलीगढ़ के महुआ खेड़ा थाना इलाके के कारसी बाईपास के सरोजनगर गली नंबर छह का है। इस मामले को लेकर मुकदमा दर्ज कर लिया गया, लेकिन करीब पंद्रह दिन बीत जाने के बाद भी बच्ची का पुलिस कोई सुराग नहीं निकाल सकी है, ना खोज सकी है। परिजनों का कहना है कि अब वो बच्चों को लेकर बहुत ज्यादा डरे हुए हैं। इन बच्चों में से कोई बच्चा चोरी ना हो जाए, ये डर हर वक्त माँ-बाप को सताता रहता है। इसलिए दिन हो या रात हो, जब भी घर के बड़े सदस्य नींद लेते हैं तो बच्चों को चारपाई या पलंग से लोहे की जंजीर और ताले में जकड़ देते हैं, जिससे कि कोई उन्हें चोरी कर ना सके। हालाँकि परिजनों का कहना यह भी है कि बच्चों को लोहे की जंजीर और तालों से पीड़ा होती है। बच्चों के परिजनों ने नाराजगी जताते हुए कहा है कि अगर हम अमीर होते तो हमारी सुनी जाती, हम गरीबों की कौन सुनेगा। बच्चे सुरक्षित रहें और रात को सोते समय उठकर उसे उन्हें कोई उठा ना ले जाए, इसलिए माँ-बाप को दिल पर पत्थर रखकर अपने बच्चों के बचपन को जंजीरों में कैद करना पड़ रहा है। और हमारी अगली खबर सियासत में एक और दांव खेलने जैसी है। जी हाँ, पांच दशक से भी ज्यादा समय बंगाल की विधानसभा में टीएमसी के द्वारा विधान परिषद के गठन का प्रस्ताव पास हुआ है। हालाँकि बीजेपी के सभी विधायकों ने इस प्रस्ताव का विरोध किया है, लेकिन एक सौ छियानवे वोटों से ये प्रस्ताव पास हो गया है। अब सवाल ये है कि कैसे प्रस्ताव अपनी सत्ता को बचाने के लिए सीएम ममता की मदद करेगा, क्योंकि सोशल मीडिया पर यह चर्चा हो रही है कि हो सकता है कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री पद से ममता बनर्जी को इस्तीफा देना पड़ सकता है। दरअसल उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पद से तीरथ सिंह रावत को उपनिर्वाचन न होने के कारण इस्तीफा देना पड़ा। वे भी उत्तराखंड के चुनाव में किसी चुनाव क्षेत्र से नहीं जीते थे। वहीं पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी नंदीग्राम सीट से शुभेंदु अधिकारी से दो हजार के कुछ कम वोटों से हार गई थी। दूसरी तरफ अगले छह महीनों में कोविड महामारी के कारण उपचुनाव के आयोजन पर अनिश्चितता ममता और तृणमूल कांग्रेस को काफी आशंका में डाल रही है। इसके साथ ही उत्तराखंड में हालिया सीएम पद से इस्तीफे के बाद टीएमसी के लिए चिंता लगातार बढ़ती जा रही है। इसलिए विधान परिषद न केवल ममता के लिए फायदेमंद साबित होगी, बल्कि मुकुल रॉय जैसे दूसरे टीएमसी के नेताओं के लिए भी फायदा हो सकता है। मेरा दिल कोई आपका हिंदुस्तान नहीं जिस पर आप हुकूमत करें।
मुगले आजम का ये सिर्फ डायलॉग नहीं बल्कि वो याद है जिसे सुनते ही उनकी छवि दिमाग में उभर जाती है। वो ऐसे एक्टर थे जिन्होंने एक्टर बनने का ख्वाब नहीं देखा लेकिन सुपरस्टार बन गए। उन्होंने जीरो से शुरुआत की और अपने करियर के पीक पर ब्रेक भी लिया, लेकिन उनकी अदाकारी ऐसी थी कि लोगों ने हमेशा उन्हें अपने दिल में बसा कर रखा। आज बॉलीवुड के पहले किंग खान हमारे बीच नहीं रहे। चाहे मुगले आजम जैसी फिल्मों में उनकी अदाकारी की बात हो या फिर मधुबाला से प्यार के किस्से, तमाम वजहों से दिलीप कुमार अपने फैंस और सिनेमा प्रेमियों के दिलों में छाए रहेंगे। दिलीप कुमार ने अपने करियर में हर तरह की फिल्में की। उन्होंने रील और रियल लाइफ में प्यार की सारी हदें तोड़ी। वहीं जब दिल टूटने वाले प्रेमी बने तो ट्रेजेडी किंग कहलाए और आज उन्हें सुपुर्दे खाक भी किया जा चुका है। उन्होंने संगदिल में कहा, मैं किसी से नहीं डरता, मैं जिंदगी से नहीं डरता, मैं मौत से नहीं डरता, अंधेरे से नहीं डरता, डरता हूं तो सिर्फ खूबसूरती से। और हमारी अगली खबर जो है वो सीधे-सीधे देश की जनता को जागरूक करने के लिए है। आप आजकल सोशल मीडिया पर बहुत सारे पोस्ट देख रहे होंगे अपने दोस्तों के, अपने रिश्तेदारों के या अपने करीबियों के। एक तांता सा लगा हुआ है कि लोग हिल स्टेशन का रुख करते हुए नजर आ रहे हैं और कुछ ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं जिन तस्वीरों को देखकर डर सा लग रहा है कि क्या वाकई कोरोना खत्म हो गया है। तीसरी लहर को लेकर इतनी ज्यादा बातें हो रही हैं, क्या उसका भी डर लोगों में नहीं है? क्या सिर्फ सरकार की जिम्मेदारी है कि लॉकडाउन लगाए या फिर कोरोना कर्फ्यू जैसी चीजें लगाई जाए तभी आप घर में बैठेंगे, तभी आप सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे, तभी आप मास्क लगाएंगे और तभी आप आराम से अपनी जिंदगी जीने के लिए मजबूर होंगे। दरअसल कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर अभी खत्म नहीं हुई है और उत्तराखंड के तमाम पर्यटक स्थलों में खतरनाक तरीके से भीड़ बढ़ती हुई नजर आ रही है। यही नहीं, सोशल डिस्टेंसिंग जैसे नियमों को लगातार तोड़ा जा रहा है, उनकी अनदेखी की जा रही है। मामले कम होने के बाद सरकार ने पाबंदियों में ढील दी थी, लेकिन लोगों ने इसे गलत तरीके से ले लिया। लोगों की लापरवाही बढ़ती जा रही है। इस बीच नैनीताल हाईकोर्ट ने इस भीड़ को लेकर सख्त रुख अपनाया है। हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस की बेंच ने उत्तराखंड सरकार को कोर्ट में अपना जवाब पेश करने का आदेश दे दिया है। देखिए, सरकार पूरी कोशिश कर रही है, लेकिन जिम्मेदारी सिर्फ सरकार की नहीं है, आप लोगों की भी है। आप लोग सजग रहिए क्योंकि कोरोना की दूसरी लहर अभी पूरी तरह से खत्म नहीं हुई है, मामले भी शून्य नहीं हुए हैं, अब भी बीस हजार तीस हजार मामले सामने आ रहे हैं और तीसरी लहर मुंह बाए खड़ी हुई है और ये सीधे-सीधे आपके बच्चों पर असर कर सकती है। इसलिए अपने ना सही तो बच्चों के बारे में सोचिए और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करिए, भेड़ चाल बिल्कुल भी मत चलिए। 7 की बात में इन सात खबरों के साथ इतना ही। कल फिर लौटेंगे दिन की सात बड़ी खबरों के साथ। तब तक आप बने रहिए News World India के साथ।